हमारी आजादी के बाद सबसे बड़ा दंगा फसाद जो हिंदुस्तान में हुआ वो था बाबरी मस्जिद का बाबरी मस्जिद को सन 1980 के पहले कोई जानता था मैं तो नहीं जानता था कुछ लोग से जानते थे आम हिंदुस्तानी जानता ही नहीं था बाबरी मस्जिद क्या है और राम जन मूमी की जगा क्या है ना मुस्लिम जानता था ना हिंदु जानता था आम मुसल्मान जानता ही न ता आम हिंदुस्तानी नहीं जानता था लेकिन इसको एक पॉलिटिकल प्लॉय बनाए या पॉलिटिजिन वोड़ बैंक के लिए सुप्रीम कोट ने ओर्डर पास किया था कि इस डिस्प्यूटिट साइट पे इस इक्तिलाफी जगे पे कोई नहीं आना चाहिए उसके बावजूद 6 डिसंबर सन 1992 में 1992 में 6 डिसंबर में एक बड़ी गैदिरिंग हुई उसी डिस्प्यूटिट साइट के उपपर बाबरी मस हब से हेस्ट अथोरिटी इस मिल्क की नो गैदिरिंग तो भी गैदिरिंग हुई नहीं कौन गैदिरिंग किया ऑपकैजिट पार्टी अफ पोलिटिशं इस इन दो ओपोलिटिशन पार्टी हुकुमत चाहती थी तो रोक सकती थी आसानी है पुलिस उसके पास हत्यार था आसानी लेकिन नहीं रोका क्यों नहीं रोका opposition ने gathering की vote bank के लिए क्या मुझे vote मिलेगा politician जो power में थे अगर मैं उनको रोकूँ गा तो मेरा vote bank जाएगा तो जाने दिया आंदो no problem उसके बाद क्या होता है हजारों की तादात में दस हजार से जादा हजारों tens of thousands of people lakhs of people, lakhs of people, lakhs of people इकटा हुए सब जगा से त्रिशूल लेके बाबरी मस्जिद को शहिद करते को ही भी अकलमन इंसान क्या त्रिशूल और तलवार से बाबरी मस्जिद नीचे आ सकती है से उकड़ों साल से इतनी मजबूत इमारत आ सकती है बोलते स्पॉंटेने दिरेक्शन था प्लानिंग नहीं थी टेलिविशन पे लाइफ दिख रहा है लाइफ दिखा रहे है लाइफ टेली का जा लाइफ मैच होता है न वैसा लाइफ दिखा रहे थे कितने चैनल दिख रहा था अपोजिशन की पॉलिशन बेटे हैं उदर हुकुमत बेटे हैं पूलिस के सामने और बाबरी मस्जिद नीचे आ थी नाइन लेविन नियॉयोक टिंटार को बम से गिराओ